Assalamu alaikum, आप से आप देख रहे हैं, अब्दू समद, और आज हम लोगों ने बात करनी है, पे-च्डी पे, अगर आप लोगों को पी-च्डी की वीडियो चाहिए, यह अगर आपको अस्ट्रेलिया के अंदर पी-च्डी अप्लाय करनी है, तो इस वीडियो इस फो यू. आज हम लोगों ने प्लाय करना हैं पी-च्डी, आस्ट्रेलिया में आप लोग पी-च्डी कैसे अप्लाय कर सकते हैं, आज हमने उस पे बात करनी है, सबसे पहले तो इस वीडियो को बनाने का मकसद यह कि इस वीडियो के उपर लोगों की बहुँ जादा दिमांड थी, तो इ पूरे किये जा सकें, तो आज हम लोग बाहर बैठे हैं जाना है, और आपने वहां पर देखना है कि अगर वह स्कॉलर्शिप आपको दे रहे हैं, तो आपने सबसे पहले उन्यूवस्टी को एक प्रपोजल लिखना है, आज स्कॉलर्शिप प्रपोजल आपने उनको लिख लिखने हैं और आपने ब्रीफली एक्स्प्लेइन करना है कि हो यू आप इन क्वेस्टेंस को आंस कैसे करेंगे, आप जो यूनिवर्स्टी के अंदर जो रिसर्च गैप है उसको कैसे कवर करेंगे, यहां पर लोग ने बात करनी है कि डुमेस्टिक और इंटरनाशन रिसर्च प्रेणिंग स्कीम उसके तयाद उनको यहां पर फी नहीं पे करनी पड़ती है लेकिन अगर आप लोग स्कॉलर्शिप देख रहे हैं, तो आप लोग ने स्कॉलर्शिप के लिए उसके लिए पहले अलीजिबल होना है, ठीक है, तो जो मैंने आपको क्वेस्टन अपने स्कॉलर्शिप बताया थे कि आपने एक लिस्ट ओव क्वेस्टन लिए और आपने उनको बताना है कि अभू यह न की किस्कॉलर्शिप ने है, आपको कैसे मिले यहां पर इसके लिए इसके लिए इक लिए? इसके लिए आपको एक और चीज करनी है वो चीज यह है कि आप लोगों को एक सुपरवाइजर डूणना है उनिवस्टी के अगर आप अप्लाइ करें सबसे पहले तो आपने उसी उनिवस्टी के अंदर एक सुपरवाइजर को डूणना है कि मैं यह मेरी सुपरवाइजी में यह बंदा यहां पर आके पी एच्टी करेंगा अगर आपको वो सुपरवाइजर से अप्रूवाइजर मिल जाता है तो आपको वीजा और स्कॉलर्शिप दोनों मिलने में बड़ी सानी होगी क्योंकि जब आप लोग यह सारे साथ ने या तो जे पी से टैस्टेड करो ऐना यहां एकुलेंट बंदा पाकिस्तान में उससे ये टैस्टेड करो wygląda ने के यह आपने यूविस्टी पर्डल पर जो encouraging में उसनी एक इक बहूंदा इससी के साथ अपनाप करना और ऊपने done और आपने आपको इसका रिस्पोंस दे सकती है सम्टाम 10-10 वीक तक भी चले जाता है लेकिन डिपेंड करता है मिनिमम जो स्टुडेंट से मैंने पूछा है उनका यही कहना है कि चार से छे वीक के अंदर आपको रिप्लाय कर देती है इस दुरान अगर इनुवस्टी को आप से कोई और डाकुमेंट्स की रिक्वार्मेंट हो तो आप से पूछ लेते हैं चार से छे वीक के अंदर आपको वो अपना रिस्पोंस दे देते हैं कि आधर यह गइंग टीव श्कॉलर्शिप और स्कॉलर्शिप नहीं दे रहे और यह प्रोसीजर है सारा पी एच्डी के लिए लेकिन अगेन मैं आपको बता रहों को पी एच्डी इस रेली कॉंपिटिटिटिव इस नौट इजी क्योंके स्टुडेंट्स दुनिया बरसे अप्लाय कर रहे होते हैं तो हर यह निवेस्टी के पास एक लिमेंटेट सीट होते हैं तो यह गरंटी नहीं होती एक चांस होत यह मैंने में च्टी गरिवेस्टी यह ब्सक्ष знает